देश में फैले कोरोना वायरस और लॉकडाउन के चलते मध्यम वर्गीय परिवारों का गणित बिगड़ा पड़ा है। जहां देश में पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों से देशवासी गहरी चिंता में हैं, वहीं अब आम लोगों के सामने एक और मुसीबत खड़ी हो गई है। लगातार बढ़ती महंगाई आम आदमी की कमर तोड़ती जा रही है। लॉकडाउन के दौरान सस्ती सब्जियां खाने को मिली, लेकिन अब अचानक सब्जियों पर बढ़ी महंगाई से आम आदमी बेहद परेशान है। अनलॉक टू लागू होने के बाद से सब्जियों के दामों में दो से तीन गुना इजाफा देखने को मिला है। मंडियों में बाहर से आ रही सब्जियों के ट्रांसपोर्ट का खर्च बढ़ने लगा है, तो वहीं लोकल सब्जियों की आवक घटने लगी है, जिससे सब्जियों पर भी महंगाई आग बरसा रही है। लॉकडाउन के दौरान सब्जियों के भाव बीस रुपए किलो के आसपास थे, लेकिन अब सब्जियों के दाम आसमान छूने लगे हैं। अप्रैल मई के महीने में बीस रुपए किलो बिकने वाला टमाटर आज पचास से पचपन रुपए किलो बिक रहा है। बहरहाल एक तरफ पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों की मार पड़ रही है, तो वहीं अब सब्जी के दाम दोगुना होने से आम आदमी की बचत पर सीधा असर पड़ रहा है। अन्य राज्यों से आ रही फल और सब्जियों के परिवहन शुल्क बढ़ने की वजह से कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। फल सब्जियों के थोक व्यापारियों का कहना है कि अभी सब्जियों की कीमतों पर महंगाई जारी रहेगी। देश में फैली कोरोना महामारी और लॉकडाउन की वजह से कितने ही लोगों का काम धंधा बिल्कुल ठप हो गया है और अब ये बढ़ती महंगाई मध्यम वर्गीय परिवारों के लिए परेशानी का सबब बनी हुई है।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।